दोस्तों, जब भी हम कहीं नया मकान लेते हैं तो मकान तो हम अपनी पसंद का ले लेते हैं, अच्छी लोकेशन देख लेते हैं, लेकिन दोस्तों पड़ोसी जो है हम अपनी मर्ज़ी से नहीं चुन पाते हैं, क्योंकि पड़ोसी जो है हमें नहीं पता होता है कि कौन व्यक्ति का व्यवहार कैसा है। तो अक्सर लोग अपने पड़ोसियों से काफ़ी ज़्यादा परेशान रहते हैं, क्योंकि उनके पड़ोसी जानबूझकर उन्हें परेशान करते हैं, उनका जो है घर के सामने कूड़ा डाल देते हैं या फिर कोई वाहन खड़ा कर देते हैं या फिर कई प्रकार की बाधाएं उत्पन्न करते हैं। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप जो है अपने झगड़ालू पड़ोसी को कैसे सबक सिखा सकते हैं। तो नमस्कार, मैं डॉक्टर राजेश लोधी एडवोकेट और आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे चैनल पर। तो डिटेल में आपको बताने वाले हैं कि आप अपने पड़ोसी को कैसे सुधार सकते हैं, कैसे उसको सबक सिखा सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको सबूत इकट्ठे करने हैं। जब भी आपका पड़ोसी आपको परेशान करने के लिए कूड़ा आपके घर के सामने फेंक रहा हो या फिर कोई वाहन खड़ा कर रहा हो या फिर कोई गाली गलौच या अपशब्द कर रहा हो, ऐसी स्थिति में आपको जो है वीडियो बनानी है, आपको सबूत इकट्ठा करना है। आप खुद वीडियो नहीं बना पा रहे हैं तो आप किसी अन्य व्यक्ति से जो है वीडियो बनवा सकते हैं जिस समय की वह ऐसी हरकत कर रहा है। तो आपने मान लीजिए दोस्तों एक बार वीडियो बना ली, इसके अलावा अगर वो डेली डेली यही काम कर रहा है तो आप जो है दो तीन बार चार बार जो है उसकी वीडियो बनाइए, जिससे कि आपका जो सबूत है और ज़्यादा पक्का हो जाएगा। अगर आप वीडियो नहीं बना पा रहे हैं तो आप ऑडियो रिकॉर्डिंग चालू कर सकते हैं और ऑडियो रिकॉर्डिंग में अगर वह कोई गाली गलौज कर रहा है आपसे, कोई अपशब्द कह रहा है, तो ऐसी स्थिति में वो रिकॉर्ड आपको काम आएगी और ये रिकॉर्डिंग के आधार पर आपको जो है कोर्ट में काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। इसके अलावा आप जो है फ़ोटो भी ले सकते हैं, आप अलग-अलग एंगल से फ़ोटो खींच लीजिए। जब वह व्यक्ति आपके घर के सामने आपको परेशान कर रहा है, कूड़ा करकट फेंक रहा है या फिर कोई अन्य बाधा उत्पन्न कर रहा है, तो इस प्रकार आप फ़ोटो बना खींच सकते हैं, वीडियो बना सकते हैं और जो है आप रिकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। अब जो फ़ोटो, वीडियो और रिकॉर्डिंग आपने बनाई है उसको आप एक सीडी में डलवा लीजिए और सीडी में डलवा कर आपको आगे क्या करना है इसको हम डिटेल में बताने वाले हैं। तो फटाफट से चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। अब दोस्तों आपको करना ये है कि आपको अपने एसडीएम कार्यालय में जाना है और एसडीएम कार्यालय में जाकर के आपको एसडीएम के पास एक आवेदन देना है और उस आवेदन में आपको सारी घटना का जिक्र करना है। उसमें आप जो है मैं सबूत के आपको आवेदन देना है। आपने जो सबूत इकट्ठे करे हैं, आपने जो वीडियो बनाई है, जो फ़ोटो खींचे हैं, उनको भी उस आवेदन के साथ अटैच करना है। अगर आपने वीडियो बनाई है तो वीडियो की जो सीडी आपने बनाई है उस सीडी को उस आवेदन के साथ आप लगाइए और जो है आप आवेदन देकर रिसीविंग ले लीजिए। अब दोस्तों यहाँ पर एक बात और बताना चाहेंगे कि मान लीजिए वह बहुत ज़्यादा झगड़ालू व्यक्ति है, ऐसी स्थिति में वो न सिर्फ आपको बल्कि कॉलोनी के अन्य लोगों को भी ऐसे ही परेशान कर रहा है, तो आपको उन व्यक्तियों के साथ मिलकर ग्रुप में आवेदन देना है। ग्रुप में आवेदन देने से जो है काफ़ी ज़्यादा प्रभाव पड़ता है एसडीएम के ऊपर और जो है कार्रवाई भी शीघ्र होती है। तो इस प्रकार अगर कोई व्यक्ति आपके साथ कार्रवाई में साथ नहीं दे रहा है तो आप अकेले भी आवेदन दे सकते हैं और जो है उस व्यक्ति पर कार्रवाई करवा सकते हैं। तो अब आपने आवेदन दे दिया है। अब दोस्तों होगा ये कि आवेदन देने के 15-20 दिन के बाद में कोर्ट जो है एसडीएम कोर्ट जो है नोटिस जारी करेगा उस व्यक्ति को और नोटिस के माध्यम से उसको बुलाएगा न्यायालय के अंदर। अगर वह व्यक्ति न्यायालय में उपस्थित नहीं होता है तो ऐसी स्थिति में उस व्यक्ति को तीन बार नोटिस जारी किए जाएंगे। मान लीजिए पहली बार नोटिस भेजा गया लेकिन वह नोटिस प्राप्त नहीं हुआ है, किसी कारण से जो है नोटिस में अनडिलीवर्ड लिख करके आ गया है, मतलब कि मिला नहीं है, तो इस प्रकार तीन बार नोटिस जारी किया जाएगा। इसके अलावा एसडीएम संबंधित थाने को आवेदन देगा जो है इसकी जांच रिपोर्ट मंगवाने के लिए, तो पुलिस के द्वारा जांच रिपोर्ट मंगवाई जाएगी, पुलिस मौके पर जाकर पूछताछ करेगी और सारी घटना की जांच रिपोर्ट जो है एसडीएम के पास पेश करती है। तो दोस्तों इस प्रकार रिपोर्ट आ गई है और नोटिस जारी करने के बाद भी वह व्यक्ति नहीं आया है। तो दोस्तों अब ये होगा कि आईपीसी के सेक्शन 188 के तहत अगर कोई व्यक्ति सरकारी पदाधिकारी का आदेश नहीं मानता है, उसकी अवहेलना करता है, तो ऐसी स्थिति में उस व्यक्ति को एक महीने तक की जेल हो सकती है। तो इस प्रकार एसडीएम का आदेश नहीं मानने पर, न्यायालय में उपस्थित नहीं होने पर उस व्यक्ति को पुलिस के द्वारा पकड़ा जाएगा और जो है उसको एक महीने तक न्यायालय जेल भी भेज सकता है। तो इस प्रकार आप जो है अपने पड़ोसी को सबक सिखा सकते हैं। ये सारी प्रक्रिया अगर आप फॉलो करते हैं तो आपका पड़ोसी जो है काफ़ी ज़्यादा मुसीबत में फंस जाएगा। और एक पड़ोसी को अगर आप सुधार देते हैं तो और दूसरे पड़ोसियों की हिम्मत नहीं होगी आपसे झगड़ा करने की, आपको परेशान करने की। तो जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिए और हमें सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए।